नमस्कार, सुप्रभात न्यूज सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं आपके साथ अपूर्वा सिंह। वक्त चला है सुबह सवेरे का। बुलेटिन शुरुआत करेंगे madhya pradesh की खबर। madhya pradesh में तीसरे चरण चुनाव प्रचार भाजपा ने पूरी ताकत झोंक दी। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने रविवार की शाम भोपाल के कोलार में भाजपा प्रत्याशी आलोक शर्मा के समर्थन में रोड शो किया। इस दौरान मुख्यमंत्री के साथ विधायक रामेश्वर शर्मा भी मौजूद थे। सीएम ने खुले रथ पर सवार होकर जनता का अभिवादन किया और भाजपा प्रत्याशी आलोक शर्मा के लिए आशीर्वाद मांगा। जनता ने सड़क के दोनों ओर खड़े होकर पुष्प वर्षा कर मोदी मोदी के नारों के साथ मुख्यमंत्री का स्वागत किया। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने मीडिया से चर्चा करते हुए कहा कि भोपाल में जनता को उत्साह देखकर समझ में आ रहा है कि ये उत्साह विपक्ष के मनोबल को गिराएगा। ये हमारे लोकतंत्र और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को गौरवान्वित करने वाला क्षण है। साथ ही उन्होंने अपील करते हुए कहा कि इस बार सभी को भारत का नंबर 1 देश बनाने के लिए अपने घरों से निकलकर ज्यादा से ज्यादा संख्या में वोट करना है।
ऐसा लग रहा है कि कोई घर खाली नहीं होगा। कोलार क्षेत्र में जो सड़क पे नहीं उमड़ा है, ये माननीय मोदी जी के अपने काम करने की पद्धति है और लोकतंत्र में गौरवान्वित होने वाला मौका भी है। जब जनता चुनाव को लेकर के जिस ढंग से भारी भीड़ के साथ सड़क पे उमड़ी है, जनता भाजपा को आशीर्वाद दे रही है। हमारे भाजपा के लोकसभा प्रत्याशी मात्र हमारे आलोक शर्मा जी, मेरे मित्र और माननीय विधायक श्री रामेश्वर शर्मा जी, हमारे आशीष अग्रवाल जी, मीडिया प्रभारी हम राहुल कोठारी जी, सारे मित्रों के साथ आज जिस ढंग से जनता ने प्रेम लुटाया है, मैं सबका आभार भी मानता हूं और उम्मीद करता हूं कि जिस प्रचंड जोश और होश के साथ ये प्रदर्शन हुआ है, ये दुश्मन की छाती ठंडी करने का काम करेगा। और
इधर madhya pradesh में मतदान प्रतिशत में गिरावट ने भाजपा के मंत्री की नींद उड़ा दी। दोनों चरणों के चुनाव को देखें तो करीब आधा दर्जन मंत्रियों के इलाके में वोट परसेंटेज कम दर्ज किया है। अमित शाह की चेतावनी के मुताबिक सभी डेंजर जोन में। देखिए,
अमित शाह ने दूसरे चरण की वोटिंग के पहले चेतावनी दी थी कि जिन मंत्री के विधानसभा क्षेत्र में वोटिंग परसेंट कम होगा उनको मंत्री पद खोना पड़ सकता है। वहीं दूसरी तरफ अमित शाह ने बैठक में ये भी कहा था कि बदले में उन विधायकों को मंत्री बनाया जाएगा जिनके क्षेत्र में वोटिंग अच्छी हुई है। ऐसे में 9 विधायक हैं जिनके क्षेत्र में वोटिंग ज्यादा हुई है।
हमारे 3 मंत्री हैं और उनमें से सभी हमारे नरसिंहपुर में भी अच्छा वोटिंग परसेंटेज है, गाडरवारा में भी अच्छा है, उदयपुरा में थोड़ा कम हुआ है, लेकिन जनता जनार्दन ने, हमारी जनता ने हमको पूरा वोट दिया है, इसलिए उसके वो विषय नहीं, लेकिन आगामी समय में उसको और बढ़ाने का प्रयास, चूंकि अभी शादियों का इस बार बेहद ही, मैं जहां से आता हूं तो हर गांव में।
हालांकि जिन मंत्रियों के क्षेत्र में वोटिंग कम हुई है वह अपनी अपनी सफाई देते नजर आ रहे हैं। डेप्यूटी सीएम राजेंद्र शुक्ल ने कहा कि शादी और गर्मी के चलते वोटिंग कम हुई है, लेकिन भाजपा का वोटर निकला है, कांग्रेस का नहीं।
ये वोट घटने का कारण एक तो कांग्रेस पार्टी में भी एक निराशा थी, उनके अंदर उदासीनता थी, तो कांग्रेस के भी लोग कोई दिखे नहीं उधर, और गर्मी भी एक अपना कारण रहा है। तो कुल मिला के ये एक फैक्टर रहा। पिछले बार मई में वोटिंग हुई थी, तो मई में कटाई समाप्त हो गई थी, लगन समाप्त हो गया था, शादी ब्याह की भी कोई लगन में नहीं है। जैसा।
ग्रामीण विकास मंत्री प्रहलाद पटेल नरसिंहपुर विधानसभा सीट से विधायक हैं। नरसिंहपुर विधानसभा सीट पर 66.62% वोटिंग हुई है, जो लोकसभा क्षेत्र में हुई वोटिंग से 0.59% कम है। स्वास्थ्य राज्य मंत्री नरेंद्र शिवाजी पटेल उदयपुरा विधानसभा सीट से विधायक हैं। यहां 60.62% वोटिंग हुई है, जो लोकसभा क्षेत्र में हुई वोटिंग से 6.59% कम है। कुटीर एवं ग्राम उद्योग राज्य मंत्री दिलीप जायसवाल कोतमा से विधायक हैं। कोतमा में 64.13% वोटिंग हुई है, जबकि शहडोल लोकसभा सीट पर 64.68% वोटिंग हुई है। जबलपुर पश्चिम से विधायक है मंत्री राकेश सिंह, यहां 59.54% वोटिंग हुई है, जबकि जबलपुर लोकसभा सीट पर 61% मतदान हुआ है। प्रतिमा बागरी लोकसभा चुनाव में उनके क्षेत्र रैगांव में 60.63% वोटिंग हुई है, जबकि सतना लोकसभा सीट पर 61.94% मतदान हुआ है। एक तरफ आधा दर्जन से ज्यादा मंत्रियों के क्षेत्र में वोटिंग परसेंट कम है, तो वहीं दूसरी तरफ आधा दर्जन से ज्यादा विधायकों के क्षेत्र में वोटिंग परसेंट लोकसभा क्षेत्र की तुलना में ज्यादा है। अगर अमित शाह की चेतावनी पर अमल हुआ तो इन मंत्रियों और विधायकों के पदों में अदला बदली हो सकती है। INH 24x7 के लिए भोपाल से अनुराग मालवीय की रिपोर्ट।
madhya pradesh में कांग्रेस और भाजपा दोनों दलों के नेता एक दूसरे पर हमलावर है। सीएम शिवराज सिंह चौहान का ताजा बयान सामने आया है, जिसमें उन्होंने कांग्रेस पर जमकर निशाना साधा है। शिवराज सिंह ने कहा कि कांग्रेस खतरनाक रास्ते पर चल रही है, जातिगत जनगणना के सहारे देश और समाज को बांटना चाहती है। उन्होंने तंज कसते हुए कहा कि कांग्रेस अपने इरादे स्पष्ट करे।
कांग्रेस को देश के सामने ये स्पष्ट करना पड़ेगा कि उसके इरादे क्या है।
कांग्रेस जिस रास्ते पर चल रही है वो भारत का रास्ता नहीं है, वो खतरनाक है। एक तरफ विरासत टैक्स लगाने की बात करती है, दूसरी तरफ कहते हैं कि जातिगत जनगणना मेरे जीवन का मिशन है। कितने टुकड़ों में देश को बांटना चाहते हो, देश में समाज बांटना चाहते हो? आर्थिक सामाजिक सर्वेक्षण की बात होती है। इसके पीछे खतरनाक इरादे छिपे हुए हैं और वो इरादे हैं जातियों में देश को बांटने के, वो इरादे हैं दलित, आदिवासी और ओबीसी के अधिकारों को बांट देने के। भारत इसको कभी स्वीकार नहीं करेगा।
इधर madhya pradesh में कांग्रेस और भाजपा नेताओं के बीच वार पलटवार का सिलसिला जारी है। सीएम डॉक्टर मोहन यादव ने दिग्विजय सिंह पर पलटवार किया है। उन्होंने केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह पर दिए गए उनके बयान पर ऐतराज जाहिर किया और कहा कि दिग्विजय सिंह को माफी मांगनी चाहिए। सीएम डॉक्टर मोहन ने कहा कि दिग्विजय आतंकवादियों को सम्मान देकर संबोधित करते हैं। वहीं उन्होंने कहा कि दिग्विजय सिंह हमेशा केजरीवाल की बुराई करते रहे, लेकिन चुनाव में उनका समर्थन ले रहे हैं।
दिग्विजय सिंह जी ने जिस ढंग से अमित शाह जी के बारे में हल्की बात कही, मैं उसकी निंदा करता हूं और मैं उम्मीद करता हूं कि दिग्विजय सिंह जी माफी मांगेंगे। अमित शाह जी ने जो बात रखी वो डंके की चोट रखी। दिग्विजय सिंह हमेशा अपने बयानों में अरविंद केजरीवाल की बुराई करते रहे और जिस ढंग से वो बात रखते थे केजरीवाल के बारे में मैं कुछ डेट भी बता सकता हूं। 20 अक्टूबर 2012, यही दिग्विजय सिंह जी, इन्होंने कहा था कि मुझे अरविंद केजरीवाल में हिटलर की झलक आती है। 13 जून 2015 दिल्ली में सफाई कर्मियों की हड़ताल चल रही थी और दिल्ली के मुख्यमंत्री केजरीवाल को उन्होंने कहा था कि नौटंकी का मास्टर है। आपने क्या क्या नहीं बोला दिग्विजय सिंह जी अरविंद केजरीवाल को लेकर के।
madhya pradesh के सीएम डॉक्टर मोहन यादव आयुष्मान लाभ विस्तार अभियान में शामिल हुए। भोपाल के शास्त्री नगर में उन्होंने बुजुर्गों से मुलाकात की, उन्होंने आयुष्मान भारत योजना की जानकारी दी और फॉर्म भरवाया।
बोले भारत माता की जय। आज हमारे लिए सौभाग्य की बात है, यशस्वी प्रधानमंत्री ने यशस्वी प्रधानमंत्री द्वारा जो 70 प्लस अर्थात 70 साल से ज्यादा जितने भी बुजुर्ग वरिष्ठ नागरिकगण हैं, वो माता है, बहनें हैं, हमारे बुजुर्गगण हैं, वो किसी जाति समुदाय के हो, किसी धर्म के हो या किसी आयु वर्ग के साथ आय वर्ग के भी हो, वो चाहे इनकम टैक्स वाले हो या कोई भी हो, ऐसे सभी वरिष्ठ जनों के लिए 70 साल से बड़े होने के कारण से उनका आयुष्मान योजना के माध्यम से 5 लाख तक का निःशुल्क उपचार किया जाएगा। ये जो माननीय मोदी जी ने गारंटी दी है, उसका ये संकल्प पत्र, गारंटी पत्र भरने का एक तरह से हमने अभियान चलाया है।
मोदी सरकार की आयुष्मान योजना का जो दायरा है वो अब 70+ कर दिया गया है, तो उसको लेकर ये बात जो है भाजपा ने अपने संकल्प पत्र में कही है। तो इसी अभियान को शुरू करने के लिए बुजुर्ग मतदाताओं के पास सीएम मोहन यादव आज सुबह पहुंचे। तो।
खबरों का सिलसिला जारी रखते हुए चलिए बात करते हैं मौसम की। तो madhya pradesh में 2 दिन तक बारिश और तेज हवा का अलर्ट जारी किया गया है। बैतूल, पांढुर्णा, सिवनी, बालाघाट और छिंदवाड़ा समेत 12 जिलों में बारिश हो सकती है। इन जिलों में ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। तो वहीं नर्मदापुरम, रायसेन, दमोह, नरसिंहपुर, डिंडोरी और सागर में येलो अलर्ट जारी किया गया है। मौसम वैज्ञानिक के मुताबिक प्रदेश में एक पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय है। वहीं साइक्लोनिक सर्कुलेशन सिस्टम और ट्रफ लाइन की भी गुजर रही है, जिसकी वजह से बारिश हो रही है।
मैं VS Yadav, मौसम विज्ञानी। वर्तमान में एक जैसा कि पता है आपको, पश्चिमी विक्षोभ लगातार आ ही रहे हैं, उत्तर भारत पर असर कर रहा है। इसके अलावा एक साउथ छत्तीसगढ़ पर साइसर बना हुआ है, उसकी वजह से मॉइस्चर आ रहा है अपने यहाँ, तो उसकी वजह से जो साउथ ईस्ट madhya pradesh है, जैसे बैतूल, छिंदवाड़ा, पारना, सिवनी, बालाघाट, यहाँ पे कहीं कहीं पर हवाओं के साथ तेज हवाओं के साथ वर्षा और ओले भी पड़ने की संभावना है। बाकी प्रदेश में देखेंगे तो मौसम शुष्क रहने की संभावना है। और तापमान जो है सबसे अधिक 41.5 खंडवा और खरगोन में दर्ज किए गए हैं। भोपाल की बात करें तो 36 डिग्री सेल्सियस रहा गया, जो कल सामान्य से 4 डिग्री नीचे था लगभग। आगे फिर अभी है कि मौसम खुलने के बाद तापमान में धीरे धीरे वृद्धि होना शुरू होगी।
वक्त एक छोटे से ब्रेक।